हलो, मेर नाव चौधिरी रिजिंदर निजर है, ते मैं पंडोरी निजरादा जाटागा, ते इत्थे रेडिंग रहिना इंग्लेंड एचे, मैं रिटाइड लेक्षरर सीगा, ते होन मैं क्रिस्टियनीटी ते सिखिजम ते परचार कर जाएगा, कि जड़ाएगा सिखिजम हैगा, एक कांटिनुएशन आप क्रिस्टियनीटी हैगी, जड़ा सिख हैगा उन्हों ए वाइबल दे पैराबल समझाने, कोई एने मुश्कर नहीं हैगे, ए जड़ाएगा, ए फोर कभीरा गांट ना खोल, नहीं पतन, नहीं पार्खूर, नहीं गहक, नहीं मोल, ए जड़ाएगा, रिलिज़ास नौलिज आगा, ए खारेक ले नहीं हैगा, ए किसे किसे नुँ इंट्रेस्ट हुन देगा, ते हारेक दे मुरे पौना, जड़ाएगा, पस्वा मुरे बीन बिर्टीयां दे अंसार, सत गिसमा दे मनुख मिर दे हन, आथे एना सन्चन ले नाल, ट्रिनिटी, आथे सारा धार्मक ज्ञान भी समझ वेच आज पर ईंदर है, ना सत्तां दी समझ यहूतियां दे सद बतियां वाले मनुरा, नाल भी समझाई जा सकदी है, हों में पर जन्द पोक्खे रहना पिया ता रजो गुन दे अनुसार ये दौड आये सन। पर जन्द माई भागो जी ने लाख रानत पाई ता ए फिर खूब लड़े अते मौफिक कमा के मुक्तदान भी पागय सन। इस सेले जो इसाजी दे काम्यानु मुरख लोग पत्थरा ना मार दे सन। ता ओगो अकाल पुर नु अर्दास कर दे सन। के ए लोग नहीं जान दे के ओ की कर रहे हैं। इस बिर्ती दे मुरख लोग पिंडा वेचे आम विलंगे। अते सुर्ती ना होन करके ए आपस वेचे लड़दे फिरदे अते मर्दे रहिंदे हां। अते फिर कचैरियां वेचे धके खांदे फिरदे हां। इना बारे मशूर है मुरख दी शाह बिना पत नहीं हते ब्राह्मन गुरू बिना गत नहीं। मुरख लोग अपनी अकल हते प्राया धन वड़ा लगता है। मुरख विचे जट कौम दे लोग एक नमबर उते हन। इससे करके बानी वेच भी मुरख दी मसाल जट दे नाल ये दिती जांदी है। फिरीदा लोडे दाख बिजोरियां किकर बीजे जट। हंडे उन कताई दा पैदा लोडे पट। बीजे दा किकर कंडे तेके दा में पावा रेशम दे कपडे। हर्याने वेच एन जटन ता सभा इंज दस्या जंद है। जाटडा सा काटडा अपना ही घरगाले साय। जिमें बच्चे साफ दिना दे हुंदे हैं। इवें ही पिंडा दे लोग भी आम साफ दिना दे पोले पाले हुंदे हैं। जे कोई एन विच्चों सुर्ति वाला होगे बेइमाना होगे ता ओ बानी दी समझ पाके एन वेचे सिखी दा परचार खूब कर सकदा है। जे मैंने के तुसी मैनों पेखोगे सिख पेखी दागा देखी दानी आगा। यानि के शकल दानी से खूदा मुझ जो निकले उत्तु पादला दा इनकी सिख्या। मूरख दे वेच्च चौदर दा बड़ा शौक होंदा है। जे एदा दे मूरख चदों चतर चलाका देहत चड़ जन देहां। ता ओ एन न मूरख दा खूब मुखवल दाओंदेहां। जे वड़या के खूब फैदा वी अठाओंदेहां। किन्ना को बेवाकूब बनाओंदेहां। इस दा वेर्वा इंज है। छोटे चाओदरी मुखताई वेच अपना गोथ छटके अपने पेंड़ दा न लिखं लगपेंदेहां। हुन अपने पेंड़ दा न ओ लिख दा है जड़ा आजमी पेंड़ दी एक कंजरी दे पेटों पैदा होया होए। क्योंके इस पेंड़ मुंड़े दे प्योदा पका पदा नहीं होंदा। है ओ एदा नौ सिर्फ पेंड़ जड़ी के माम दीएगी दे ना उते ही रख सकती है। आपके ए मुरख अपने प्योदा गोच छड़ के अपनी ही मुरखताई बेच एक कंजरी दे पेटों होके बहुत खुश हुंदे हन। है फुले नहीं समोंदे। है अपनी बिचारी मान दीवी बेच दी कर दे हन। हुन जेड़ा मुरख अपने शैरदा ना लेखदा है उस दीद मुरखताई दाता तुसी आप ही अंदादा लगाओ। इन उकेंदे हन हुन में वेचित जाती जिनसी खोवे। हुन इस किसम दे लोग अकाल तस दे जथे दार बड़े बैठे हन। अपनी जाता दे दुनिया भी पिवहां जाता पता नहीं पार बैठे हन उस थां हुन ते जड़ा है। के दुनिया भर सारे दार्मक अस्थान ना विचु महापवित्र है। याद रखो जड़ा अकाल तक्त हैगा। दुनिया भर सारे दार्मक अस्थान है। वो तो दूजे दर्दे दे फेर अनद पुर्शाव दा किला उत्थे। फेर तीजे दे अगा हर मंदर साव। याद रखो के ए अकाल तक्त चोथे पंथ दे निर्मले संता दा तक्त है ना के तीसरे पंथ दे खालशे दा। जिन्ना लोकनों अपने दुन्या भी प्योवदा दा पता ही नहीं। ता एदना दे मूर्ख लोकान तुम तुझी की सिखोगे। याद रखो ना ही खाल से अते ना ही निर्मले संत ग्रिष्टी हुंदे हान, बलके ए अकाल पर रख दे दूब्धा तू रहे तो फौजी खाल से फौजी हुंदेने ते निर्मले संत हुंदेने तंडोर्ची हुंदे हान, ते ए जड़ा हैगा अपने अकाल तक ताहगा, एक जड़ो सक्षे पास्षा गुबिंद सेंगी निर्मिर संत से जाया थी, निर्मिर संत अभपंत से जाया थी, त़ एन नुग कल्या से के जाओ अपने तफते बैठो थे अम्रसार. जब वे अमरुसार आये सान, ते जड़े मीने खत्री जणने ने हाथे चीकव जादी गा, हर मंदर साफ दा, उननने इननने पैरनी उत्ते टिकन दिते, ते इनननु बारी खाडा बनोवान पिया. तो असे कियान देना की में लिख विखेंगे अखाड़ में करतकि हहिए अनुह डॉस्त करा अवकी हाद 소पा भी जड़ गात क्याक्त है बहुत अदर जड़ें ऑद एस जड़ें सेंखिल संत में और आज कयो जड़ें अपने अपने आपनों काल परखदी प्रेपेंट किता होंदा हैगा अपने प्रेपेंट से जिदा है वे देखने ने भी अपना का मुर्ख आगा वे बन्दूख चला उने चांदे मुर्खान देंकंडे ते रहां ते रहां अपने ने पीजाता किता है और अपने प्रेपेंट नहीं जाएगा ते ओदे मूर्ड़े दे राखके फेरे सारे गंदे काम करूंदेने, शिरारत करूंदेने, ते मूरख जाते जड़ा हैगा, उन अपने प्योवन उचाड़के ते अपने बेज़ती मादी भी करूंदा हैगा, ते इनी अकल निके जड़ा पिंड़ दा शेर दा नो हुंदा, जात बदले नहीं जांदी, जात बदले ता आदमी अपने आप ही हरामदा बनता हैगा, ते ए जड़े फे बाद जे हरामिया ले काम कर देने, जेना तो तुर्षी कोई बंदियाना काम नहीं जाट चोगे, ते हुन अगला हो में दी दूजी पार्ट